साथियों, आज का नया भारत नई सोच नई अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है आज भारत तेजी से विक्षिद होती एकोनामी भी है और निरंतर अपनी एकोलोजी को भी मजबूत कर रहा है हमारे फोरेस्ट कबर में बृद्धी हुई है और वेटलेंड्स का दायरा भी तेजी से बढ़ रहा है हमने दुनिया को दिखाया है कि रिन्योबल एनर्जी के मामले में हमारी स्पीड और हमारा स्केल शायदी को इसको मैच कर सकता है इंटरनेस्टलर सोलार अलाइंस हो कोईलिशन फर डिजास्टर रेजिलियन्ट इंफ्रास्रक्टर हो या फिर लाइफ मुवमेंट बड़ी चुनोतियों से निपटने के लिए भारत आज दुनिया को नित्रुत्व दे रहा है अपने कमिट्मेंट को पूरा करने के हमारे ट्रेक रिकॉर्ड के कारण ही दुनिया आज भारत के साथ जुड़ भी रही है बीते वर्षों में लाइंस, शेरों, बागों, हाथियों, एग सिंग के गेंडों और तेंदों के संख्या में बृद्धी हुई है जैसे अभी पुपेंद्र भाई बता रहे थे, कुछ दिन पहले मद्यप्रदेश में चीता की घर वापसी से एक नया उत्सा लोटा है हर भाईतवासी के रगों में, संस्कारों में, जीव मात्र के प्रति दया और प्रक्रुति प्रेम के संस्कार कैसे हैं, वो चीता के स्वागत में देश जिस प्रगार से जूं उठाता? हिंदुस्तान के हर कोने में ऐसा लग रहा था, जैसे उनके अपने घर में कोई प्रियम महमान आए हैं, ये हमारे देश की एक काकत है प्रक्रुति के साथ संतुरन साध्रे का जो एक प्रयास है, उसे हम निरंतर जारी रखें, आनी वाली पीडियों को भी समस्कारित करते रहें इसी संकल्प के साथ भारत ने 2070, 2017 तक और अभी हमारे पास करीब करीब 5 दसक है, नेट जीरो का टार्गेट रखा है अब देश का फोकस, ग्रीन गोथ ग्रोथ पर है, और जब ग्रीन ग्रोथ की बात करते हैं, तो ग्रीन जॉब के लिए भी बहुत आउसर पैदा होते हैं और इन सभी लक्षों की प्राप्ति के लिए, हर राज्य के परियावरान मंत्राले की भूमिका बहुत बड़ी है ग्रीन गिजर प्राप्ति के लिए और यज कुछ एल प्राप्ति की बात की लाओ पात की ले ग्रीन गामे मंत्राट सेथी टीटी की लिए जोड़ी की मत्रीन गूमिक बड़ी है